Salman Khan और Katrina Kaif में शूटिंग के दौरान किन बातों पर होते थे झगड़े, किस चीज को लेकर सलमान की कैट से सेट पर हुई थी बहस, इस वीडियो में आपको बताएंगे ऐसी ही डिटेल। Salman khan और कटरीना कहने के लिए आज भले ही दोस्त हैं, मगर कई बार इनके बीच सेट पर भयानक फाइट हुई है और ये देखकर डायरेक्टर से लेकर मूवी के को स्टार्स तक हैरान रह जाते थे। बताया जा रहा है कि Katrina Kaif कई बार Salman khan पर अपनी मर्जी थोपती थीं और वो मूवी के शूट में चेंजेस कराना चाहती थीं। ऐसा होता था क्रिएटिविटी के नाम पर। कटरीना खुद को क्रिएटिव दिखाने के लिए कुछ बदलाव कराती थीं, जिस पर Salman khan हमेशा पूरी तरह सहमत नहीं होते थे। इस बारे में सलमान ने खुलासा किया है, क्रिएटिविटी पर हमेशा झगड़ा होता है क्योंकि ये बाद में आई है, मैं यहाँ लंबे समय से हूँ। कभी-कभी मुझे लगता है कि ये ओवर स्मार्ट बनती थीं तो इनको पड़ जाती थी और फिर जब ये सही होती थीं तब बोलते थे वाह ये सही है। अब सलमान और कैट के बीच झगड़ा किस मूवी के दौरान हुआ ये तो नहीं बताया गया, मगर माना जाता है कि एक था टाइगर और भारत फिल्म के लिए ऐसी बातें सामने आई थीं। तब Katrina Kaif को मूवी के डायरेक्टर का भी साथ मिल जाता था, जो कि उनके क्लोज दोस्त होते थे। हालांकि सलमान के लॉजिक के आगे कई बार कैट को शांत रहना पड़ता था। Salman khan और Katrina Kaif के बीच विवाद का दूसरा टॉपिक होता था कॉस्ट्यूम। दरअसल सलमान खान कैट से कभी ये शिकायत नहीं करते कि उन्होंने क्या पहन रखा है, बल्कि Katrina Kaif इसकी कंप्लेन अपनी साइड से करती थीं। जब कोई ड्रेस कैट को दी जाती और उन्हें वो पसंद नहीं आती तो इस पर उनका यही कहना होता था कि इसे सलमान की वजह से सेलेक्ट किया गया होगा, यानी कैट से पहले वो ड्रेस सलमान को दिखाई जाती थी और जब उनकी ओके होती थी तो उसे कैट के लिए फाइनल ड्रेस में ऐड किया जाता था। इस पर कटरीना ने कई बार अपनी आपत्ति जताई। उन्होंने खुले तौर पर नाराजगी जताते हुए अपनी मनपसंद ड्रेस पहनने की इच्छा जताई। हालांकि उन्हें कई बार मायूस होना पड़ता था। Salman khan और कैट के बीच तीसरा टॉपिक फाइट का रहा है सीन और डायलॉग्स को लेकर। कैट को इस बात की दिक्कत रही कि जितनी भी फिल्में उन्होंने Salman khan के साथ की हैं, उसमें उन्हें जरूरत के मुताबिक टाइम नहीं मिला। कैट को लगता है कि सलमान ने सारा फोकस खुद पर सेट कराते हुए लाइमलाइट लूटने की कोशिश की और उनके लिए फैंस को तालियां बजाने का कोई मौका नहीं मिला, मगर सलमान इस तरह के दावों को हमेशा गलत ठहराते रहे हैं। दोस्तों, क्या आपको लगता है कि इस तरह की मिसअंडरस्टैंडिंग Tiger 3 के दौरान भी सलमान और कैट के बीच पैदा हुई होगी? कमेंट बॉक्स में अपनी राय हमें जरूर दें।